नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस चैनल Ultra Heal Homeopathy में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे वायरल conjunctivitis या eye flu के बारे में। दोस्तों, eye flu मानसून सीज़न में एक तेज़ी से फैलने वाली बीमारी है जो किसी भी संक्रमित व्यक्ति से आपको हो सकती है। ये बीमारी छूने से या फिर किसी भी संक्रमित व्यक्ति को देखने से आपको हो सकती है। तो इसीलिए आपको ज़रूरी है कि संक्रमित व्यक्ति से आप दूरी बना के रखें और लगातार अपनी आँखों को पानी से धोते रहें। और अगर आपको eye flu हो गया है तो आपको कुछ दिन तक आइसोलेशन में रहना चाहिए। तो आइसोलेटेड रहें और घर पर ही रहें ताकि ये संक्रमित बीमारी दूसरों तक ना पहुंचे। दोस्तों, अगर आपको eye flu हो गया है तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि आपको क्या-क्या करना है और कौन सी आई ड्रॉप्स आप यूज़ कर सकते हैं, उसके बारे में मैं डिटेल में आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों दोस्तों eye flu conjunctivitis एक कंजंक्टाइवल इन्फ्लेमेशन है जिसमें कि जो आउटर पार्ट है आई का, जिसको कंजंक्टाइवा बोलते हैं, उसकी इन्फ्लेमेशन हो जाती है, जिसके सिम्टम्स हैं redness and burning in the eyes और उसके साथ साथ स्टिकी डिस्चार्ज भी होता है आंखों में। तो आंखें लाल हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा जलन महसूस होती है और उसके साथ साथ चिपचिपा पदार्थ आंखों में से निकलना शुरू हो जाता है। दोस्तों, eye flu का कारण वायरल conjunctivitis या बैक्टीरियल conjunctivitis हो सकता है। कई बार आपको एलर्जी या कोल्ड और फ्लू के सिम्टम्स भी eye flu के साथ हो सकते हैं, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा फीवर या फिर बदन दर्द हो सकता है। उसके साथ साथ आपको वॉमिटिंग या पेट में दर्द की भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सारे वायरल के सिम्टम्स हैं आपको, और अगर आपको ये सिम्टम्स हैं तो तुरंत आपको अपने Doctor को दिखाना है। दोस्तों, बच्चों में eye flu की समस्या बहुत ही तेज़ी से फैल रही है क्योंकि बच्चे स्कूल जाते हैं और एक दूसरे से उनको संक्रमण हो जाता है। इसके साथ साथ बच्चे प्रॉपरली हैंड हाइजीन नहीं रख पाते हैं, जिसके कारण उनको संक्रमण जल्दी हो जाता है। इसके साथ साथ बच्चों की इम्यूनिटी भी कम होती है तो उनको संक्रमण के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। अब अगर बच्चों में eye flu के सिम्टम्स हैं तो उसके साथ साथ बच्चे को पेट में दर्द, सिर दर्द या उसको बुखार की समस्या भी हो सकती है। तो ये सारे सिम्टम्स वायरल conjunctivitis के बच्चों के अंदर हो सकते हैं। तो अगर आपको अपने बच्चे के अंदर या अपने अंदर eye flu के सिम्टम्स दिखते हैं तो आपको क्या करना है और कौन सी आप सूटेबल मेडिसिन homeopathy की ले सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी, जिससे कि आप घर बैठे eye flu का इलाज कर सकते हैं।
दोस्तों, सबसे पहले तो eye flu से बचने के लिए आपको इन कामों से बचना चाहिए। बार-बार अपनी आँखों को ना छुएं, आँखों को साफ़ पानी से धोते रहें, आँखों की साफ़ सफाई का ध्यान रखें, आइसोलेशन में रहें, घर पर ही रहें, अपने बच्चों को स्कूल ना भेजें और ख़ुद भी ऑफिस से छुट्टी लेकर घर पर ही रहें ताकि ये बीमारी का संक्रमण दूसरों तक ना पहुंचे। दोस्तों, संक्रमण से बचने के लिए आप अपनी आँखों को साफ़ करने के लिए किसी साफ़ टिश्यू पेपर या कपड़े का इस्तेमाल करें। टिश्यू पेपर या कपड़े का दोबारा इस्तेमाल करने से बचें। किसी भी पीड़ित व्यक्ति से आई कांटेक्ट करने से बचें। टीवी या मोबाइल से दूरी बनाकर रखें और फ्लू होने पर काला चश्मा पहनें। दोस्तों, आँखों को आप बार-बार साफ़ पानी से धोएं। उसके साथ-साथ आप आई ड्रॉप्स भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें यूफ्रेशिया आई ड्रॉप्स को आप आँखों में डाल सकते हैं, जिससे आपका इन्फेक्शन ख़त्म होगा eyes में से और आपकी आँखें जल्दी रिकवर हो जाएंगी।
दोस्तों, फ्लू के केसेस में यूफ्रेशिया आई ड्रॉप्स के साथ साथ आपको यूफ्रेशिया ऑफिशनैलिस थर्टी पोटेंसी में इंटरनली भी लेनी चाहिए। तो दोस्तों, आई ड्रॉप्स के साथ साथ आप इस मेडिसिन को इंटरनली भी लें। इस मेडिसिन को दो से तीन बार आपको रेगुलरली दिन में लेना है, जब तक कि आपकी eyes की इन्फ्लेमेशन और eyes में से डिस्चार्ज आना बंद नहीं हो जाता।
तो दोस्तों, अगर आपको eyes में रेडनेस की प्रॉब्लम है और eyes में बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज हो रहा है तो आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। इस मेडिसिन को आप डेली तीन से चार बार लीजिए जब तक कि आपके सिम्टम्स ठीक नहीं हो जाते।
तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये दी हुई जानकारी अच्छी लगी होगी और अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे इस चैनल को प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।